क्वेश्चन नंबर 25, पहले देखते हैं क्या क्या दे रखा है इस क्वेश्चन में। लास्ट क्वेश्चन है ये ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन में, इसमें लिखा है in the given figure a rectangle of perimeter 76 unit, यानी आपको ये रेक्टेंगल जो दिख रहा है ना, ए बी सी डी, ये जो रेक्टेंगल है, ये जो आपको दिख रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे अच्छा, एक बच्चे एक कमेंट बहुत देर से कर रहा है कि सर ये जो फादर और सन वाला क्वेश्चन था ना, तो क्या हम यहीं से आंसर नहीं दे सकते थे? मतलब इस सब्जेक्टिव तो क्वेश्चन है नहीं कि हमें एक्स और वाई निकालना पड़े, यहीं पे तो रेशियो मिल रहा है हमें एक्स और वाई का, समझ रहा हूँ, यहीं पे रेशियो मिल रहा है वाई। देखो आपने पूरा इसमें एक्स निकाला फिर वाई निकाला, यहीं से आंसर दे दें, वाई अपॉन एक्स निकालना था तो क्या वो फोर बाई सेवन नहीं आ जाएगा जो ऑप्शन आ रहा है? हाँ बिल्कुल दे सकते हो, सब्जेक्टिव क्वेश्चन तो है नहीं कि हमें एक्स वाई निकालनी पड़े पहले, आप सीधा आंसर दे सकते हैं। वेरी गुड, मैं बच्चे को, जो बच्चा ये बोल रहा है उसके लिए लाइक हो जाए यार, जो बच्चा ये बात बोल रहा है, मैंने भी इस बात पे ध्यान नहीं दिया था और मैंने कई बार बोला है, पढ़ाना और पढ़ना इसमें दोनों लोग सीखते हैं। ऐसा नहीं कि मुझे ये चीज पता नहीं है, लेकिन क्या है कई बार नोटिस नहीं होती है। मैंने एक्स और वाई निकाला पूरा, बच्चा बोल रहा है सर यहीं से मिल रहा है वाई अपॉन एक्स, तो एक लाइक बनता है उस बच्चे के लिए जो भी बोल रहा है, ठीक है। मैंने अभी कमेंट देखा तो एक बच्चा बोल रहा है, और कई बार बहुत सारी बात बार ऐसा होता है, कभी मैंने माइनस टू लिख दिया, किसी ने बोला सर प्लस टू था। मुझे आपसे भी बहुत कुछ सीखने को मिलता है, ठीक है, इसीलिए इस चैनल का नाम है Ashish4Students। कभी कुछ आप मुझसे सीख लेते हो, कभी मैं आपसे कुछ सीख लेता हूँ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे पढ़ाई करते हैं। लास्ट क्वेश्चन हमारा जो चल रहा है, और यहाँ पे देख लेते हैं ये क्वेश्चन में क्या दे रखा है। एक एबीसीडी एक रेक्टेंगल है, एबीसीडी एक रेक्टेंगल है, और यहाँ पे बोला गया इसका जो perimeter है वो है 76 यूनिट्स। कितना है? 76 यूनिट्स है, जिसको सात कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल में डिवाइड किया गया। कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल समझते हो? रेक्टेंगल सॉरी, मतलब सारे बराबर हैं देखने में, सुनने <laughs> सुनने में तो मतलब नहीं, देखने में और ओवरलैप करने वाले, समझ रहे हो? ओवरलैप कर रहे होंगे, यहाँ पे क्या कर रहे होंगे? ओवरलैप कर रहे होंगे, ठीक है। अब यहाँ पे what is the perimeter of each smaller rectangle, ये पूछ रहा है क्वेश्चन में, तो ये पूछना चाह रहा है कि ये जो स्मॉलर रेक्टेंगल आपको दिख रहा है इसका perimeter क्या है, यानी फाइंड आउट तो आपको ये करना है, twice of x plus y. भाई perimeter क्या होता है? ट्वाइस ऑफ लेंथ और ब्रेथ का सम, तो twice of x plus y बताना है। तो टारगेट हमें ये बनाना पड़ेगा कि एक्स और वाई की वैल्यू कहां से आएगी। टारगेट हमें ये बनाना होगा कि इसमें एक्स और वाई कहां से आएगा। तो देखो कहां से आएगा, आपको perimeter दे रखा है 76 एबीसीडी का, तो perimeter होता क्या है, इन चारों, ये जो चार साइड इनका सम, यानी ये, ये, ये और ये, तो कितने एक्स दिख रहे हैं, एक दो तीन चार पांच, तो पांच तो आपको x मिल जाएंगे पेरीमीटर में, और y कितने मिलेंगे, एक दो तीन चार पांच और इधर छह। तो सबको ऐड करोगे ना जब A B B C C D और डी ए को, तो यहाँ पे y मिल जाएंगे एक दो तीन चार दो छह, सिक्स वाई कितने बराबर हो जाएगा, क्या ये सेवेंटी सिक्स के बराबर हो जाएगी? पहली condition, this is our first condition, ठीक है। अच्छा, दूसरी कंडीशन कहां से आएगी, हमें पता ही एक रेक्टेंगल है और रेक्टेंगल में अपोजिट साइड होती है बराबर, तो यहाँ पे x plus x plus x three x किसके बराबर, ये फोर वाई के बराबर नहीं होगी, यस और नो? क्या हमारा थ्री एक्स जो है वो फोर वाई के बराबर होगा? तो क्या यहां से x की वैल्यू फोर वाई अपॉन थ्री आ जाएगी? इसको पुट कर देते हैं फर्स्ट कंडीशन में और y निकाल लेते हैं। तो five into four y plus upon three plus का सिक्स वाई बराबर सेवेंटी सिक्स। तो यहाँ पे थ्री अगर एलसीएम ले लिया जाए तो ट्वेंटी वाई प्लस का सिक्स थ्री जा एटीन वाई बराबर सेवेंटी सिक्स, ये थर्टी एट वाई हो जाएगा और ये तुम मल्टीप्लाई करोगे सिक्स थ्री जा एटीन तो ट्वेंटी टू, तो ये कितने बार जाएगा, अगर सिक्स थर्टी एट का अगर सिक्स में मल्टीप्लाई करें तो सिक्स एट जा फोर्टी एट, फोर फोर आएगा एटीन फोर, यहाँ ये हमारा कितने बार जाएगा, सिक्स टाइम चला जाएगा ना, तो y यहाँ पे सिक्स आ जाएगा। तो x हमारा कितना है, फोर वाई अपॉन थ्री है, तो four into six upon three, तो कितना आ जाएगा ये थ्री टू जा सिक्स, एट आ जाएगा। तो twice of eight plus six, तो फोर्टीन ट्वेंटी एट आ रहा होगा ऑप्शन में, ठीक है। सी पार्ट, क्या आपका आंसर सी पार्ट आ गया? क्या सी पार्ट आ गया? सी पार्ट आ गया, not B part. Twenty eight correct answer है। Twice of L plus B होता है जो कि ट्वेंटी एट के बराबर होगा। सी पार्ट आएगा, सारे बच्चे कंफर्म कर दो।